तेज भूकम के जटके महसूस किये गए हैं रियक्टर पैमाने पर इसकी तीवरता 6.6 मापी गई है अधिकारियों के मुताबिक भूकम से काफी नुकसान हुआ है भूकम के जटके लगते ही लोग दहशत में इधर उधर भागने लगे कई इमारतों को भी नुकसान पहुँचा है भूकम की ये डरावनी तस्वीर फिलिपिन्स की है ये भूकम मंगलवार की सुबह 9 बच कर 4 मिनट पर आया है इस भूकम में 5 लोगों की मरने की खबर है तो वहीं करीब 60 लोग घायल बता जा रहे हैं फिलिपिन्स इंस्ट्ट आफ वॉलकोनोजी के मताबिक कोटो बेटा प्रांत के 972 किलो मीटर दच्छिड में तुलना शहर में भूकम का केंद्र था भूकम की वजह से कई जगों पर जानमाल का नुकसान हुआ है यहां तक की कई इमारतों के गिरने की भी खबर है तमाम खबरों को जानने के लिए देखते रहे हैं प्रहाटेंग ताजा तरिन खबरों के लिए हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें और बिल आइकॉन दबाना न भूले अगर आप फेस्बुक पर देखते हैं तो हमारे पेज को लाइक करें